स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे diet tips for dinner in diabetes. जी हाँ, आज हम आपको बताएंगे कि डायबिटीज़ के मरीजों को रात के खाने में इन पांच चीज़ों का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए और अगर आप इन पांच चीज़ों का सेवन करेंगे तो बिल्कुल संभव है कि आपका फास्टिंग शुगर लेवल बढ़ जाए और आप डायबिटीज़ में किसी न किसी बड़ी मुसीबत में फंस जाएं। और आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो और मैं आपको बताऊं कि डायबिटीज़ में सुबह का खाना आपकी सेहत के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना गया है और इसीलिए नाश्ते में हेल्दी चीज़ों का सेवन करने पर जोर दिया जाता है। लेकिन आप समझिए कि जिस प्रकार डायबिटीज़ में नाश्ता महत्वपूर्ण है, ठीक उसी प्रकार रात को सोने से पहले किया गया डिनर भी डायबिटीज़ के मरीजों के लिए बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि आपने रात को खाने में क्या खाया है इसका सीधा असर आपकी फास्टिंग शुगर लेवल पर पड़ता है। इसलिए आपको रात के खाने में खाए गए फूड आइटम्स पर बेहद ध्यान देने की ज़रूरत है। और इसीलिए आज हम आपके लिए एक बेहद खास जानकारी लेके आए हैं जिसमें आपको बताएंगे कि रात को डायबिटीज़ के मरीजों को क्या-क्या फूड आइटम नहीं खाने चाहिए। तो बात करें सबसे पहले ऐसे फूड आइटम की, तो ये फूड आइटम है चावल। वैसे तो हम सब जानते हैं कि डायबिटीज़ में चावलों का सेवन नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी कुछ लोग ब्राउन राइस का सेवन करते हैं जो किसी हद तक खाए जा सकते हैं। लेकिन रात के समय किसी भी प्रकार के चावल और किसी भी रूप में चावलों का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इससे निश्चित रूप से आपकी फास्टिंग शुगर लेवल प्रभावित होती है और आपको डायबिटीज़ में समस्या पैदा हो सकती है। फिर बात करें दूसरे फूड आइटम की, तो यह है कि अधिक स्टार्च वाली सब्जियों का सेवन बिल्कुल ना करें। जी हाँ, डायबिटीज़ में रात के समय आपको कार्बोहाइड्रेट कम लेना है और इसी के लिए आपको ऐसी सब्जियों का सेवन नहीं करना चाहिए जिनमें स्टार्च की मात्रा ज़्यादा हो। और इसमें आपको मुख्य रूप से आलू, हरी मटर, गाजर, कटहल, कद्दू, अरबी, शकरकंद और मक्का आदि जैसी सब्जियों का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए और इसके जगह आप अपनी डाइट में प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाएं। फिर बात करें अगले फूड आइटम की, तो यह है गेहूं की रोटियां। और मैं आपको बताऊं कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको रात के खाने में यानी डिनर में गेहूं के आटे की बनी रोटियों का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसके जगह आप रागी के आटे की बनी रोटियां खा सकते हैं या फिर जौ के आटे की बनी रोटियां खा सकते हैं। ये दोनों प्रकार की रोटियां आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद हैं, लेकिन किसी भी स्थिति में आपको रात को गेहूं के आटे की बनी रोटियां खाने से बचना चाहिए।
फिर बात करें अगले फूड आइटम की, तो यह है कि तला हुआ भोजन बिल्कुल नहीं खाना है। आप समझिए कि डायबिटीज़ में विशेषकर रात के खाने में किसी भी रूप में तला हुआ भोजन बिल्कुल सेवन ना करें। डायबिटीज़ में आपको इस तरह का भोजन हमेशा अवॉइड करना चाहिए क्योंकि इस तरह का तला हुआ भोजन जो है वो आपकी फास्टिंग शुगर लेवल बढ़ाने के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी होता है, तो आप इससे बचें। तो ध्यान दीजिए इन सभी बातों का और डायबिटीज़ में स्वस्थ रहने के लिए लगातार अपनी डाइट को मैनेज करते रहिए। और आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें।